हेलो दोस्तों, welcome to learn easy way. दोस्तों आज हम लोग मैथ में work and time यानी कि काम और समय में टाइप नंबर 16 और 17 पढ़ेंगे, जो कि SSC, bank, railway और बहुत सारे कंपटीशन के दृष्टिकोण से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये क्वेश्चंस एग्जाम्स में बार बार रिपीट होते हैं, इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि इस वीडियो का आप पूर्णतः फ़ायदा उठा सकें। ठीक है, इससे पहले 15 टाइप तक का क्वेश्चंस पढ़ चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर आप लोग क्लिक करके देख लीजिएगा। ठीक है, तो दोस्तों आप work and time को कभी नहीं पढ़े हैं, इससे पहले कभी नहीं पढ़े हैं, ठीक है, तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें मैथ वाले प्लेलिस्ट पे क्लिक करके टाइप 1 से work and time का पूरा देख लीजिए। ठीक है, टाइप 1 से लेकर, ताकि आपका बेसिक तैयार हो जाए, और आपका बेसिक तैयार हो जाएगा तो इसका पूरा कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, और यदि थोड़ा बहुत पढ़े हैं, इससे पहले थोड़ा बहुत पढ़े हैं, तो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर 1 क्या है, ए ने कोई काम करना शुरू किया और 4 दिन बाद छोड़ दिया। ठीक है, बी ने बचा हुआ काम अगले 18 दिन में पूरा किया। अगर ए ने 6 दिन बाद काम छोड़ा होता तो बी ने बचा हुआ काम 12 दिन में कर लिया होता। तो ज्ञात करो कि ए और बी अलग अलग काम को कितने दिनों में करेंगे। ठीक है, तो देखिए इसको आप ध्यान से देखिएगा, आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से सुना जाएंगे। ठीक है, देखिए क्या बोल रहा है कि ए ने कोई काम शुरू किया और 4 दिन बाद छोड़ दिया। ठीक है, मतलब ए 4 दिन काम कर रहा है और बी ने बचा हुआ काम 18 दिन में पूरा किया। तो इसका मतलब जब ए 4 दिन काम कर रहा है और बी 18 दिन काम कर रहा है तो काम क्या हो जा रहा है, पूरा हो जा रहा है, मतलब टोटल काम हो जा रहा है। तो इसका मतलब तो हम क्या करेंगे, ए का 4 दिन का काम निकालेंगे और बी का 18 दिन का काम निकालेंगे, तो दोनों को जोड़ देंगे तो हम क्या क्या आ जाएगा, टोटल काम आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए टोटल काम आ जाएगा। तो अब देखिए, तो हम पहले क्या करेंगे, ए का एक दिन का काम निकालेंगे। ठीक है, ए का एक दिन का काम निकालेंगे तो उसमें 4 दिन का निकल जाएगा, और बी का एक दिन का निकाल देंगे तो 18 दिन का निकल जाएगा। ठीक है, उसमें गुणा कर देंगे। तो देखिए, तो ए का एक दिन का काम कितना है, तो आप कुछ भी मान लीजिए। ठीक है, x y z a b c d कुछ भी मान लीजिए। ठीक है, तो ए का <clears throat> एक दिन का काम, एक दिन का काम यानी कि क्षमता। ठीक है, देखिए दोस्तों मैं आपको सारे वीडियो में जितना भी वीडियो बनाया हूँ आपको सारे वीडियो में बताता हूँ कि जो एक दिन का काम यानी कि जो प्रतिदिन का काम होता है वो क्या होता है, क्षमता होता है। प्रतिदिन या प्रति घंटे का काम जो होता है ना वो क्षमता होता है। बस डिपेंड यहाँ पे करता है कि यहाँ पे दिन में दिया है कि घंटे में दिया है। ठीक है, तो अगर दिन में दिया होगा तो प्रतिदिन का काम क्या होता है, क्षमता होता है, और यदि घंटे में दिया है तो प्रति घंटे का काम क्या हो जाता है, क्षमता होता है। ठीक है, तो देखिए, तो ए का क्षमता हम क्या मान लेते हैं, हम अपने सुविधा के लिए ए मान रहे हैं। ठीक है, ए मान लेंगे ताकि ज़्यादा कैलकुलेशन मतलब ज़्यादा एक्स वाई जेड करने में इधर उधर थोड़ा सा दिक्कत ना हो। इसको मानेंगे तो बहुत ही हम लोग को आसान हो जाएगा। ठीक है, तो हम ए का एक दिन का काम कितना मान रहे हैं, ए एक दिन में ए काम कर रहा है, तो ए काम कर रहा है, इसका मतलब ए का मान कुछ भी हो सकता है, 10 काम कर रहा होगा, 20 काम कर रहा होगा, 50 काम कर रहा होगा, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो ए का मतलब ए का क्षमता कितना है, ए है। ठीक है, एक दिन में यानी कि ए का क्षमता ए है, एक दिन में ए काम कर रहा है। तो अब देखिए, और बी का क्षमता क्या मान लेंगे, बी का क्षमता भी बी मान लेंगे। ठीक है, ताकि दिक्कत ना हो, ठीक है। अब देखिए, तो अब देखिए क्वेश्चन कहाँ से इसका कंसेप्ट बन रहा है। तो देखिए अब कंसेप्ट यहीं से बन रहा है। तो बोल रहा है कि ए 4 दिन बाद काम छोड़ दिया और बी तो बी ने 18 दिन में पूरा कर रहा है। और यहाँ पे देखिए, और यहाँ बोल रहा है अगर ए ने 6 दिन बाद छोड़ा होता, तो इसका मतलब देखिए इसमें दो सेंटेंस है, ठीक है। एक वास्तविक सेंटेंस है, वास्तविक जो काम हो रहा है उसका बात हो रहा है, और एक अनुमान लगा रहा है, यानी कि काल्पनिक है, ठीक है, संभावना बता रहा है कि अगर ये 6 दिन बाद छोड़ा होता। तो देखिए वास्तविक में क्या कितना समय लग रहा है, वास्तविक में ए का समय कितना लग रहा है, 4 दिन, ए समय 4 दिन ले रहा है, और बी समय कितना ले रहा है, बी जो है जब 4 दिन ये ले रहा है तो बी कितना दिन ले रहा है, 18 दिन ले रहा है। और काल्पनिक में जो काल्पनिक है कि अगर फिर बोला है कि अगर ए ने 6 दिन बाद छोड़ा होता तो बी ने बचे हुए काम को 12 दिन में किया होता। इसका मतलब ए 2 दिन अधिक कर रहा है, यानी कि यहाँ पे ए जब 6 दिन कर रहा है तो बी कितने दिन में कर रहा है काम को, 12 दिन में। यानी कि जब ए 2 दिन अधिक काम कर रहा है, ठीक है, 2 दिन अधिक काम कर रहा है तो इसका कितना 6 दिन क्या हो जा रहा है, कम हो जा रहा है, ठीक है। मतलब जो ए का जो है, ए का जो 2 दिन का काम है, ए का जो 2 दिन का काम है वो जो बी के 6 दिन के काम को क्या कर रहा है, प्रभावित कर रहा है, उसको उसके काम को 2 दिन, इसका जो 6 दिन का काम को क्या कर दे रहा है, इफेक्ट कर दे रहा है। मतलब 2 दिन की वजह से इसका 6 दिन कम हो जा रहा है, ठीक है। यानी कि इसका जो ए का 2 दिन का काम है उसका बी के 6 दिन के काम के क्या है, बराबर है, ठीक है। तो देखिए ए का 1 दिन का काम कितना है, ए है, तो ए का 2 दिन का काम कितना होगा, तो 2 गुणे ए हो जाएगा, ठीक है। तो 2 गुणे ए, तो ए का ये कितना दिन का काम हो गया, ए का 2 दिन का काम हो गया। तो ए का 2 दिन का काम बी के 6 दिन के काम के क्या है, बराबर है। तो बी का 1 दिन का काम कितना है, बी है, तो बी का 6 दिन का काम कितना होगा, तो 6 गुणे बी, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या निकाल लेंगे, ए संबंध बी का अनुपात निकल जाएगा, मतलब ए और बी का अनुपात। तो यहाँ से 2 से 2 कटा देंगे तो 2 यहाँ पे 2 खत्म, मतलब कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे 3 बचेगा। तो ए बराबर 3 गुणे बी, ठीक है। तो यहाँ से ए संबंध बी का अनुपात आ जाएगा, तो ए बटे बी बराबर कितना हो जाएगा, 3 बटे 1, ठीक है। इसका मतलब अब ए का मान यहाँ पे क्या मान लेंगे आप, 3x, ठीक है। मतलब देखिए अनुपात से कोई अंक आप माने, जब भी अनुपात से कोई अंक मानना होता है, अगर ए को पूर्णतः मान रहे हैं तो इसमें यक्स हम जोड़ देते हैं, ठीक है। और बी का क्या होगा, बी का मान कितना हो गया, यक्स, यानी कि एक यक्स में यक्स का गुणा करेंगे तो फिर यक्स ही आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए अब इसको फिर अनुपात, मतलब अनुपात में करेंगे, बटे में करेंगे तो यक्स से यक्स क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, मतलब फिर 3 संबंध 1 ही आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए तो ए का कितना मान हम माने थे, ए माने थे, तो ए का मान कितना आ गया, 3x, यानी कि जो ए का एक दिन का काम कितना है, 3x है, यानी कि ए का क्षमता क्या है, 3x है, और बी का क्षमता कितना है, एक दिन का काम यक्स है, ठीक है। तो अब देखिए तो ए का एक दिन का काम इतना आ गया और बी का एक दिन का काम इतना आ गया, यानी कि क्षमता दोनों का इतना आ गया। तो अब देखिए टोटल काम कितना होगा, तो ए टोटल काम कितना होगा, तो ए का 4 दिन का काम लेंगे और बी का 18 दिन का काम लेंगे तो क्या हो जाएगा, वो टोटल काम हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए तो ए का 4 दिन का काम, तो ए का एक दिन का काम कितना है, 3x है, तो ए का 4 दिन का काम कितना होगा, तो 3x में 4 का गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए टोटल टोटल काम डायरेक्ट निकाल दे रहे हैं, आप अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा। तो देखिए ए का एक दिन का काम 3x है, तो ए का 4 दिन का काम 3 चौका 12x, ठीक है। अब देखिए बी का एक दिन का काम कितना है, यक्स है, तो बी का 18 दिन का काम कितना होगा, तो 18 इंटू यक्स बराबर 18x, ठीक है। तो इसका मतलब टोटल काम कितना हो जाएगा, 12 18 30x, ठीक है। टोटल काम कितना आ गया, 30x। अब देखिए क्वेश्चन का क्या पूछा है, बोल रहा है कि ज्ञात करो कि ए और बी अलग अलग काम को कितने दिनों में करेंगे, ठीक है। तो देखिए ए का, देखिए अब हम आपको पहले बता चुके हैं कि जब क्षमता होता है ना, देखिए जो क्षमता होता है ए का एक, जो किसी का एक दिन का काम होता है, एक दिन का काम में अगर हम पूरे काम का भाग दे देंगे तो क्या आ जाता है, समय आ जाता है, ठीक है। सॉरी, पूरे काम में एक दिन का काम का भाग देते हैं तब क्या आ जाता है, समय आ जाता है, ठीक है। मतलब ये एक दिन में जैसे मान लीजिए आपके पास 50 काम है, मतलब 50 बोरे चावल है, ठीक है। एक दिन का काम आप पाँच काम कर रहे हैं, मतलब 5 बोरे चावल को आप उठा रहे हैं, तो इसका मतलब आप क्या, आप टोटल बोरे कितने दिन में उठाएंगे, मतलब टोटल काम कितने दिन में करेंगे, तो 50 का 50 बटे 50 बोरे में 5 दिन का भाग दे देंगे, यानी कि 10 दिन, 10 दिन में पूरे पूरे क्या हो जाएगा, पूरे पूरे बोरे को आप क्या करेंगे, उठा देंगे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं कि 10 आ जा रहा है, तो इसका मतलब जब एक 50 में हम क्या कर रहे हैं, 5 का भाग दे दे रहे हैं, ठीक है। मतलब क्षमता में जो एक दिन का काम है उसमें हम 50 का भाग दे दे रहे हैं आपका, तो इसका मतलब उसी प्रकार इसको भी कर देंगे, ठीक है। तो इसका जो टोटल क्षमता है इसमें क्या करेंगे, इसका हम ए का भाग दे देंगे, ठीक है। तो जब क्षमता का भाग पूरा का पूरा जो टोटल काम है इसमें हम एक क्षमता का भाग दे देंगे तो क्या आ जाएगा, समय, ए का समय। तो ए को लगा समय, ए को लगा समय कितना लगा, तो 30x बटे 3x, तो x से x cancel हो जाएगा और 3 दामे 30, मतलब 10 दिन, ए को 10 दिन लगा और बी को लगा समय, तो बी को कितना समय लगा, तो 30x इसका टोटल काम तो 30x इसका भी होगा और इसका क्षमता कितना है, यक्स, ठीक है। तो यक्स से यक्स कैंसिल हो जाएगा, तो इसका कितना बचा, 30 दिन, ठीक है, ठीक है। तो अब देखिए आपको आसानी से क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, तो इसका आप अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए इसको आप देखते रहिए बस। देखिए क्वेश्चन ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मतलब अच्छे लेवल का है, स्टैंडर्ड एकदम क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आप देखिए अगर ये क्वेश्चन आप समझ रहे हैं तो इसका मतलब आप अच्छे स्टूडेंट हैं, ठीक है। मैथ में मतलब मैथ में आप बहुत ही अच्छे हैं, तब आप इस क्वेश्चन को आप समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो आप बस देखते रहिए। देखिए क्या बोला है, 3 टाइपिस्ट ABC एक साथ काम करके 4 घंटे में 216 पेज टाइप कर सकते हैं, ठीक है। एक घंटे में सी बी से उतना ज़्यादा पेज टाइप करता है जितना बी ए से ज़्यादा टाइप कर सकता है, ठीक है। तो सी 5 घंटे में जितने पेज टाइप करता है, ए उतने ही पेज 7 घंटे में टाइप करता है, तो तीनों अलग अलग प्रति घंटा कितने पेज टाइप करेंगे, ठीक है। तो देखिए उतना बोलने से तो नहीं समझ आएगा, देखिए अब लगाते हैं बारी बारी तो अच्छे समझ आएगा। देखिए तो देखिए क्या क्या इसमें क्या दिया है, बोल रहा है देखिए कंसेप्ट क्या है, 3 टाइपिस्ट ए बी सी एक साथ काम करके 4 घंटे में इतना पेज टाइप करते हैं, ठीक है, 1 घंटे में इतना। हाँ देखिए कंसेप्ट यहाँ से, सी 5 घंटे में जितने पेज टाइप करता है ए उतने ही पेज 7 घंटे में टाइप करता है, ठीक है। तो देखिए सी के देखिए सबका हम यहाँ पे जैसे क्षमता माने थे, ए का क्षमता ए, बी का क्षमता बी, और तो यहाँ पे क्या मान लेंगे हम, ए का यहाँ पे भी मान लेंगे, ए का क्षमता क्या मान लेंगे ए, बी का क्षमता बी और सी का क्षमता सी मान लेंगे, ठीक है। तो ये ए का क्षमता देखिए ए का क्षमता कितना है, ए है, ठीक है। इसी प्रकार बी का जो क्षमता होगा ये क्या होगा, बी, और सी का क्षमता सी, ठीक है। अब इसको अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए, तो देखिए अब हमें क्या यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि सी 5 घंटे में जितने पेज टाइप करता है ए उतने ही पेज 7 घंटे में टाइप करता है, ठीक है। तो इसका मतलब जो सी 5 घंटे में जितने जितने पेज टाइप करता है, इसका मतलब सी 1 घंटे में कितना टाइप कर रहा है, तो 1 घंटे में यानी कि 1 घंटे मतलब क्षमता, सी का क्षमता कितना है, क्षमता मतलब सी का 1 घंटे का काम कितना है, सी है। तो 5 घंटे में 5 इंटू सी, ठीक है, 5 गुणे सी, तो 5, तो सी गुणे 5, ठीक है, यानी कि 5 गुणे सी इतना पेज, ये जो किसके बराबर है, जो इतना पेज है ये बोल रहा है कि जो सी 5 घंटे में पेज टाइप करता है ए उतने ही पेज 7 घंटे में टाइप करता है। इसका मतलब तो जो ए का 7 घंटा का जो पेज है ये सी के 5 घंटे के पेज के क्या है, बराबर है। तो ए का क्षमता कितना है, ए का एक घंटे का काम कितना है, ए का ए है, ए का क्षमता यानी कि 1 घंटे का काम ए है, यानी कि ए का क्षमता ए है, तो ए का 7 घंटे का क्षमता कितना होगा, तो 7 गुणे ए। तो इसके माध्यम से हम क्या निकाल लेंगे, तो इसके माध्यम से हम ए और सी के क्षमता का क्या निकाल लेंगे, अनुपात निकाल लेंगे, ठीक है। तो ए और सी का क्षमता का अनुपात कितना हो जाएगा, ए बटे यानी कि ए बटे जो सी हो जाएगा वो कितना होगा, तो 5 बटे देखिए 5 बटे हाँ 7, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकल जाएगा हमारा, ए का मान निकल जाएगा 5x, ठीक है। जैसे यहाँ पे हम निकाले थे, हमेशा अनुपात से मानते हैं तो एक्स लगा कर मानते हैं, ठीक है। और सी का क्या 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 हो जाएगा, 7x, ठीक है। अब देखिए ए का क्षमता कितना हो गया 5x और सी का 7x, ठीक है। अब देखिए अब कंसेप्ट इसके बाद क्या करना है, तो अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि ए 1 घंटे में सी बी से उतना ज़्यादा पेज टाइप करता है जितना बी ए से ज़्यादा टाइप कर सकता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे कंसेप्ट क्या चुका है, तो हम ए और बी, ए और सी है तो हम बी भी लिख ले रहे हैं यहाँ पे, बी और सी, ठीक है। तो यहाँ पे ए का हमें निकल गया है कि ए का क्षमता कितना है 5x और सी का क्षमता कितना है 7x है, ठीक है। तो अब देखिए ए का क्षमता 5x और सी का 7x है। तो यहाँ पे क्या बोला है कि यानी कि एक घंटे में, एक घंटे मतलब क्षमता ही की बात कर रहे हैं, एक घंटे में सी बी से उतना ज़्यादा करता है तो सी जो है बी से उतना ज़्यादा करता है, ठीक है। इसका कुछ रहा होगा, इससे कुछ जितना ज़्यादा करता है उतना ही, जितना ज़्यादा करता है उतना ज़्यादा पेज टाइप करता है जितना बी ए से ज़्यादा टाइप करता है। तो देखिए आप इसको आप डायरेक्ट अगर कंसेप्ट से समझ रहे हैं तब तो ठीक है, नहीं तो देखिए इसका और तरीका बता रहे हैं। तो देखिए इसका मतलब यहाँ पे उतना ही कर रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे कितना होगा 6। मतलब देखिए कैसे यहाँ बोल रहा है एक घंटे में सी बी से उतना कर रहा है, तो सी बी से कितना अधिक कर रहा है, सी है अधिक कितना कर रहा है, यक्स कर रहा है अधिक, यक्स अधिक कर रहा है और उतना ही ज़्यादा कर रहा है जितना जितना बी ए से। तो बी ए से कितना अधिक कर रहा है, यहाँ भी यक्स कर रहा है, इसका मतलब संतुष्ट कर रहा है। जो क्वेश्चन बोल रहा है यहाँ पे 6 यक्स रखे हैं तो क्या कर रहा है, संतुष्ट कर रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे बी का मान कितना होगा, 6 यक्स ही होगा, ठीक है, इसका मतलब ये हुआ। तो देखिए आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे तो कंसेप्ट थोड़ा बहुत मतलब बहुत ज़्यादा टफ लग रहा है, ठीक है, लेकिन देखिए इसका तरीका भी क्या होता है। अगर एक ही बी से दोनों जगह तुलना कर दिया, ठीक है, तो देखिए जब यहाँ दोनों जगह बी से तुलना कर दिया है तो देखिए इसका तरीका क्या होता है। तो इसका जो तरीका है कि हम ए, देखिए ए और जो सी है इसका हम क्या कर लेते हैं, अंतर लेते हैं। तो 5x और 7x दोनों का अंतर कितना है, 2x का अंतर है। तो 2x के अंतर को दो भाग में बांट देते हैं, तो कितना कितना बटेगा, यक्स और यक्स, ठीक है। तो यक्स यहाँ पे यक्स यहाँ पे बट जाएगा, ठीक है। इसका मतलब तो यक्स यक्स में बटेगा, तो आप 5 में यक्स या तो जोड़ दीजिए या तो 7x में से यक्स घटा दीजिए, तो इसका मान कितना आ जाएगा, 6x के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से बी का मान निकाल लेंगे 6x, ठीक है, हम ऐसे निकाल लेते हैं। तो अब देखिए अब यहाँ से तो इसका मतलब तो देखिए इसका क्षमता कितना है, यानी कि एक घंटे का काम 5x, इसका 6x, इसका 7x। तो तीनों का जो है हम एक घंटे का काम यानी कि तीनों का क्षमता हम निकाल लेते हैं, ठीक है, मतलब कंबाइन करके तीनों का a plus B plus C का क्षमता कितना हो जाएगा। तो यहाँ आप निकाल रहे हैं a plus B plus C का क्षमता कितना हो गया, का क्षमता, ठीक है। देखिए यहाँ पे थोड़ा जगह कम है, आप अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए तो 5 6 11 और 11 7 18x, ठीक है, तीनों का क्षमता कितना हो गया, 18x हो गया, ठीक है। अब देखिए जब तीनों का क्षमता 18x हो गया तो अब देखिए मतलब ये तीनों का एक घंटे का काम कितना है, 18x। 18x का मान कुछ भी होता है, एक घंटे में कितना काम करेंगे, हो सकता है 18 का एक्स का मान 50 हो, 100 हो, जितना भी हो, लेकिन इसका मतलब एक घंटे में यानी कि ABC का एक घंटे का काम कितना है, 18x। तो देखिए ये काम कितने समय में समाप्त हो रहा है, तो बोल रहा है 3 टाइपिस्ट ABC एक साथ काम करके 4 घंटे में 216 पेज टाइप करते हैं, यानी कि 4 घंटे में कितना पेज है, 216 पेज है। तो एक घंटे में कितना है, एक घंटे में 18x है, तो 4 घंटे में कितना होगा, तो 18 चौका 72x, यानी कि 18x गुणे 4x में हम करेंगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा, 216 पेज के बराबर हो जाएगा। एक घंटे में कितना पेज है, 18x page है, यानी कि क्षमता एक घंटे का कितना है, 18x page type कर रहा है, तो इसका मतलब 4 घंटे में 18x गुणे 4 कर देगा, ठीक है। तो किसके बराबर हो जाएगा, 4 घंटे में इतना ही दिया था तो 216 के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम यक्स का मान निकाल लेंगे, यक्स का। तो देखिए यहाँ से 4 से पहले कटा रहे हैं तो 4 से कटेगा तो यहाँ पे 4 चौका 16, 4 5 20, और फिर यहाँ पे 1 बचेगा तो 4 चौका 16, ठीक है। अब यहाँ पे 18 तिया 54, यानी कि यक्स का मान कितना आ गया, यक्स का मान 3 आ गया, ठीक है।
यक्स का मान 3 आ गया। अब देखिए यक्स का मान कहाँ पे रख देंगे, इसमें रख देंगे। इसका क्या पूछा क्या है, पूछा ये है कि तीनों अलग अलग प्रति घंटा पेज कितने पेज टाइप करेंगे, यानी कि प्रति घंटा, प्रति घंटा का काम क्या होता है, क्षमता होता है, यानी कि क्षमता पूछा है, ठीक है। तो यहाँ पे यक्स का मान रख देंगे, तो क्षमता का अनुपात कितना है, 5x है, 6x है और 7x है, ठीक है, क्षमता का अनुपात, तो इसका 5 हो गया। तो इसमें क्या कर देंगे, सॉरी क्षमता का अनुपात देखिए इसको यक्स यक्स कटा देंगे, यानी कि क्षमता का अनुपात जो है 5 कितना है, 5 6 7 है, लेकिन जो है ये कितना क्षमता क्या है, अनुपात देखिए अनुपात अलग होता है और जो क्षमता होता है वो अलग होता है। तो क्षमता कितना है, तो क्षमता क्या है, तो 5 में सब में यक्स का मान रख दीजिए, तो कितना हो जाएगा, देखिए 5x है तो 5 या ए का मान कितना हो जाएगा, यहाँ पे आराम से लिख रहे हैं, ए का मान कितना हो गया, तो 5 या 5 गुणे 3 मतलब 5 या 5x में 3 3 3 का मान रख दिए तो 5 या 15, ए का मान कितना हो गया 15, यानी कि 15 पेज एक घंटा में कितना पेज कर रहा है, 15 पेज प्रति घंटा। और यहाँ पे बी जो है, बी का कितना हो जाएगा, 6 3 18, 18, ठीक है, 18 पेज प्रति घंटा, ठीक है। अब अच्छे से लिख लीजिएगा घंटा। और यहाँ पे सी जो है 7 3 का 21, 21 पेज प्रति घंटा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, मेरा आंसर हो गया, ठीक है। तो दोस्तों ये क्वेश्चंस आपको कैसा लगा, ठीक है, आप कमेंट में ज़रूर बताइए, ठीक है। तो दोस्तों आप यदि अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, और अपने सारे स्टडी ग्रुप में शेयर कीजिए, ठीक है। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मुझे इतना मेहनत कर रहे हैं तो मतलब पता चले कि हाँ कुछ मतलब आप लोग के माध्यम से हमें और मोटिवेशन मिल रहा है, ताकि अच्छे से और वीडियो बनाए, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, thank you so much.